Hi twelvies, welcome to Easy Way Commerce Classes. मैं हूं tabita और गाइस आज की इस वीडियो में हम अपने Economics में इंडियन इकोनॉमी बुक का गाइस employment चैप्टर पढ़ने वाले हैं। Employment चैप्टर में गाइस काफ़ी सारी चीज़ें जो आप लोगों के लिए न्यू आपको देखने को मिलेंगी, बट एक चीज़ जो है यानी कि इसकी जो रियलिटी है employment की, यानी कि रोजगार की, हमारे देश में कितने लोगों के पास नौकरी है नहीं है, ये सब आप बहुत बेहतर तरीके से जानते हो। आप लोगों को अच्छे तरीके से पता है कि यहाँ पर रोजगार की क्या स्थिति चल रही है क्या नहीं चल रही, और कोविड के बाद से तो कितनी ही चीज़ें गाइस बंद हो गई है जिससे काफ़ी सारे लोगों की नौकरियाँ चली गई हैं, राइट। सो गाइस इस चैप्टर में हम लोग employment चैप्टर में काफ़ी सारी चीज़ें पढ़ने वाले हैं जो आपके लिए न्यू टर्म्स होंगी और इसके बेसिक मीनिंग से स्टार्ट करेंगे। तो गाइज अगर आप चैनल पर पहली बार आए हो और फर्स्ट टाइम ये वीडियो देख रहे हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, अगर वीडियो पसंद आती है तो लाइक करें और येस आप अपने डाउट मेरे से youtube और इंस्टाग्राम पर पूछ सकते हो। अब आगे बढ़ते हैं गाइज, employment चैप्टर में सबसे पहले employment का मतलब पढ़ते हैं। Employment किसे कहते हैं? Employment का गाइस बहुत सिंपल सा मतलब है, यानी कि कोई भी एक ऐसा काम जिससे आप कमाते हो उसे employment कहते हैं। कोई भी काम करना जिससे आपके आ, कमाने की यानी कि जीविका मिलती है, आपको पैसा मिलता है, उसे employment कहते हैं। लेकिन इसमें चोरी वगैरह नहीं आता। अगर आप बोलो चोरी करा पैसा तो आ गया, क्या ये employment है? सो गाइस चोरी वगैरह नहीं बोल रही, कोई भी इकोनॉमिक एक्टिविटी, इकोनॉमिक एक्टिविटी किसे कहते हैं? जिसका मेन एम जो होता है वो पैसा कमाना होता है, और नॉन इकोनॉमिक एक्टिविटी जो सोशल सर्विस से की जाती है। सो employment कौन सी एक्टिविटी है? एक इकोनॉमिक एक्टिविटी है विच एनेबल अ पर्सन, जो एक पर्सन को सक्षम बनाती है, एनेबल बनाती है, enable a person to earn a means of living, जिससे एक बंदा कमा पाता है अपनी जीविका को, अपनी अर्निंग को, ठीक है। So enable a person to earn a means of living, तो बहुत सिंपल सी इसकी डेफिनेशन है। Employment किसे कहते हैं? Employment is an economic activity which enable a person to earn a means of living, जिससे एक बंदा अपनी जीविका को कमा पाता है, पैसा कमा पाता है और अपना जीवन चला पाता है। आज के टाइम में या पहले के टाइम में भी गाइस जीवन चलाने के लिए एक चीज जरूरी थी, वो था पैसा, ठीक है। तो उसी को employment कहते हैं। जनरली कहा जाता है कि employment, जनरली हम जब वर्ड यूज करते हैं employment तो बोलते हैं कि भाई यार नौकरी करने को employment कहते हैं, यानी कि जब हम कहीं पर एम्प्लॉयड होंगे, किसी की कंपनी में लगे होंगे, तो क्या हम एम्प्लॉयड कहलाए जाएंगे? तो देखो गाइस उसे तो employment कहते हैं, लेकिन अगर आप अपना काम भी कर रहे हो, सेल्फ एम्प्लॉयड भी हो, तो उसे भी employment ही कहा जाता है। दो टाइप की employment होती है, एक होता है जब आप किसी के अंडर काम करते हो, wage employment, जहाँ पे आपको पैसा मिलता है, सैलरी मिलती है, और दूसरा होता है self employment, जब आप खुद का काम करते हो। तो दोनों ही को मिलाकर employment कहते हैं। सिर्फ नौकरी करने को employment नहीं करते, self employment को भी employment कहा जाता है।
ठीक है, तो employment का मतलब आपको पता चला employment क्या है, वो इकोनॉमिक एक्टिविटी है which enable a person to earn a means of living, जिससे एक बंदा कमा पाता है अपनी जीविका, अपना जीवन चला पाता है, उसको हम employment कहते हैं। अब उसके बाद गाइस जो कुछ टर्म्स हैं वो सीखेंगे। सबसे पहली जो टर्म है दैट इज वर्कर, यानी कि जो भी बंदा काम कर रहा है ना उसे वर्कर कहा जाता है। चाहे मैं काम कर रही हूँ तो मैं भी वर्कर हूँ, हम लोग कहीं पर नौकरी कर रहे हैं हम वर्कर हैं, हम अपनी दुकान चला रहे हैं हम वर्कर हैं, हम अपना शोरूम चला रहे हैं हम वर्कर हैं। तो वर्कर कौन होता है? इज एन इंडिविजुअल, कोई भी एक इंडिविजुअल व्यक्ति who is involve in some economic activity to earn a living, जो किसी ना किसी इकोनॉमिक एक्टिविटी में अपने आप को इन्वॉल्व कर रखा है उसको वर्कर कहा जाता है। और वो इकोनॉमिक एक्टिविटी क्यों कर रहा होगा? पैसा कमाने के लिए, to earn a means of living, so उसे वर्कर कहते हैं। और जनरली आपने सुना होगा ना, जो लोग सोशल सर्विस कर रखे होते, सोशल सर्विस कर रहे होते हैं, दान वगैरह कर रहे होते हैं या कुछ सोसाइटी के लिए कर रहे होते हैं, तो हम उन्हें क्या बोलते हैं? सोशल वर्कर, राइट। यानी कि वो सोसाइटी के लिए कुछ कर रहे हैं। और जब हम अपने लिए कुछ करते हैं पैसा कमाने के लिए, तो हम नॉर्मल वर्कर कहलाते हैं। तो नॉर्मल वर्कर कोई भी व्यक्ति हो सकता है गाइस जो काम कर रहा है, पैसा कमा रहा है, उसको वर्कर कहते हैं। 2011-12 का डेटा गाइस बुक में गिवन है, जिसमें हमें ये बताया गया कि हमारे देश की जो जनसंख्या है उसमें 473 मिलियन लोग जो हैं वो एम्प्लॉयड थे, वर्कर थे। कब? 2011-12 के डेटा के हिसाब से 473 मिलियन पीपल जो हैं वो एम्प्लॉयड थे, वर्कर कहलाए गए थे, यानी कि काम कर रहे थे। कितने लोग हैं गाइस? 473 मिलियन लोग हैं, जिसमें सबसे बड़ा चौंकाने वाला आंकड़ा, जो कि आप सबके लिए चौंकाने वाला तो नहीं होगा, 70% मेल वर्कर्स हैं गाइस और 30% फीमेल वर्कर हैं। यानी कि जो जनसंख्या है आदमियों के काम करने की वो 70% है और फीमेल सिर्फ 30% है, यानी कि आधी भी लेडीज मेल वर्कर के हिसाब से नहीं है जो काम कर रही हो। तो वो तो हमें पता ही है, हमारा ट्रेडिशन जो रहा है पिछले टाइम से कि हम लोगों मतलब जैसे जो रूल्स बाउंडेशन होती थी कि लेडीज़ के ऊपर एक ऑप्शन रखा जाता है आज की डेट में भी कि आप पढ़े लिखे हो, काम करना चाहती हो तो कर लो, नहीं करना चाहती तो मत करो, है ना, ये चीज़ होती है। इसी वजह से कहीं ना कहीं सिर्फ 30% फीमेल वर्कर्स थी जो काम कर रही थी और 70% मेल वर्कर हैं जो काम कर रहे हैं, जिनके ऊपर ऑब्लिगेशन होती है आदमियों के ऊपर कि आपको तो भाई काम करना ही पड़ेगा वरना घर कौन चलाएगा। लेकिन आज के टाइम में गाइस ये सारी चीज़ें काफ़ी हद तक बदल रही हैं। आज के टाइम में हस्बैंड वाइफ यानी कि मेल एंड फीमेल दोनों मिलकर काम करते हैं और ये सोचते हैं, समझते हैं कि भैया हमारा घर की जिम्मेदारी दोनों के ऊपर है, ना कि सिर्फ मेल के ऊपर, राइट। तो लेकिन 2011-12 का डाटा तो हमें यही बोल रहा है कि 70% मेल वर्कर थे एंड 30% फीमेल वर्कर थी। और आपको गाइज एक चीज़ जानकर हैरानी होगी कि हमें पता है शहर जिन्हें हम क्या बोलते हैं, अर्बन बोलते हैं, और गांव को हम क्या बोलते हैं, रूरल बोलते हैं, है ना। लेकिन गांव में औरतें शहरों के मुताबिक ज़्यादा काम करती हैं।
गांव की औरतें ज़्यादा वर्कर हैं एज कंपेयर टू शहरों की। गांव में वन थर्ड जो है फीमेल वर्कर पाई जाती है, जबकि शहरों में सिर्फ वन फिफ्थ फीमेल वर्कर पाई जाती है। ऐसा क्यों गाइस? क्योंकि गांव में पॉवर्टी ज़्यादा है। हम हम लोग ऐसा कहते हैं कि हम शहरों में देख रहे हैं शहरों की औरतें बहुत लिबरल हैं, काम करने निकलती है, बट काम करने निकलती हैं वो चीज़ जायज़ है, लेकिन गांव में भी ज़्यादा काम करने लेडीज़ निकलती है बिकॉज ऑफ पॉवर्टी, गरीबी है जो उन्हें चाहे खेतों में काम करने के लिए या कोई भी काम करने के लिए मजबूर करती है कि वो उन्हें काम करना ही पड़ता है। जबकि शहरों में ये चीज़ थोड़ा ऑप्शन में डाल दिया जाता है, अगर आप करना चाहते हो तो कर लो, अदरवाइज कोई बात नहीं। समझ रहे हो आप इस चीज़ को? तो गांव में ज़्यादा लेडीज़ काम करती हैं और वो वर्कर की कैटेगरी में गिनी भी नहीं जाती। अब एक अगर औरत है, वो अपने पति के साथ खेत में काम करने जा रही है, तो उस पति को तो हम बोलेंगे कि भैया ये तो वर्कर है, ये तो अपना खेत संभाल रहा है, लेकिन जो औरत उसके साथ काम कर रही है हम उसे वर्कर की कैटेगरी में डालते ही नहीं है, उनको एज अ वर्कर ट्रीट ही नहीं करते, जबकि वो भी साथ में उतनी ही मदद कर रही है। तो ये चीज़ें गाइस हमारा जो डेटा है जो कि भाई गांव में ज़्यादा लेडीज़ काम करती है as comparative to urban areas, शहरों के मुताबिक, तो ये भी हम लोगों को पता होना चाहिए। अब गाइस वर्कर के बारे में आप लोगों को पता चला, वर्कर कौन है? कोई भी बंदा जो भैया काम कर रहा है, पैसा कमा रहा है, वो वर्कर है। अब इसके बाद गाइस एक चीज़ है वर्ड वर्कफोर्स। वर्कफोर्स किसे कहते हैं? वर्कफोर्स बोलते हैं गाइस जितने लोग काम कर रहे हैं ना वो उस पर्टिकुलर सारे लोगों को वर्कफोर्स बोला जाता है, who are actually employed at a particular time. वो हमारी वर्कफोर्स है, यानी कि हमारे देश में जितने लोग एक टाइम पर काम कर रहे हैं उनको वर्कफोर्स कहा जाता है। Who are actually employed at a particular time is called workforce. ठीक है, तो वर्कफोर्स की अगर कोई डेफिनेशन बोले बहुत आसान सी है भाई, वर्कर से निकलकर वर्ड बना है वर्कफोर्स। तो जितने लोग काम कर रहे हैं हम उन्हें क्या बोलते हैं? वर्कफोर्स बोलते हैं। इसी तरीके से गाइस एक होता है लेबर फोर्स। अब यहाँ पर था जितने लोग काम कर रहे हैं उन्हें वर्कफोर्स बोला जाता है, लेकिन कुछ लोग ऐसे भी हैं जो काम करना चाहते हैं बट उन्हें नौकरी नहीं मिल रही। बहुत सारे लोग ऐसे हैं हमारे आसपास, हमें बहुत सारे लोग ऐसे देखने को मिलते हैं। तो उन सबको मिला के, यानी कि those who are working and those who are not working but are seeking and are available for job या वर्क, जो बंदा काम करना चाहता है, रेट जो उसको मिल रहा है उस पर भी काम करने को तैयार है बट उसे काम नहीं मिल रहा, तो उसे अनएम्प्लॉयड कहा जाता है। तो गाइस लेबर फोर्स जो होती है ये आपके एम्प्लॉयड प्लस अनएम्प्लॉयड लोगों को मिलाकर लेबर फोर्स बनती है, यानी कि कितने देश में लोग हैं जो काम कर रहे हैं प्लस नहीं कर रहे, ये हमारे देश की लेबर फोर्स है।
और इनमें से जो एम्प्लॉयड हैं इनको हम वर्क फोर्स बोलते हैं, ठीक है। अब इनके गाइस, अ, रेशोज होते हैं, बहुत आसान से हैं, बहुत सिंपल से हैं। लेबर फोर्स पार्टिसिपेशन रेशो किससे कहते हैं guys? Labour force participation ratio कहते हैं कि हमारे देश में जो एम्प्लॉयड हैं प्लस अनएम्प्लॉयड लोग जितने हैं, जितने भी हैं, उसको जब हम अपने टोटल पॉपुलेशन से डिवाइड करते हैं तो उसे लेबर फोर्स पार्टिसिपेशन रेट कहते हैं, ठीक है। अब किससे डिवाइड करना है? टोटल पॉपुलेशन से जब हम इसे डिवाइड करेंगे इनटू हंड्रेड, तो ये आंसर हमारा परसेंटेज में आता है। और अराउंड गाइस फोर्टी परसेंट, अ, हमारा अप्रॉक्स डेटा है दो हज़ार ग्यारह बारह का, जो ये कहता है कि हमारी टोटल पॉपुलेशन का फोर्टी परसेंट लोग जो हैं वो लेबर फोर्स में जो काम कर रहे हैं और नहीं कर रहे, फोर्टी परसेंट, बाकी सिक्सटी परसेंट घर पे बैठे हैं। मे बी वो लेडीज हो सकते हैं, मे बी वो बच्चे हो सकते हैं, क्योंकि बच्चों को हम वर्कर में नहीं डालते, ओल्ड एज लोगों को हम वर्कर में नहीं डालते, हैंडीकैप लोगों को हम वर्कर में नहीं डालते। तो बहुत सारी जनसंख्या है हमारी, लेकिन उनमें से कितने लोग और कितने नहीं काम कर रहे, फोर्टी परसेंट लोग ऐसे हैं जो तैयार बैठे हैं काम करने को, पर नौकरी नहीं है और काम कर रहे हैं टोटल पॉपुलेशन का। इसी तरीके से गाइस एक हमारा रेशो होता है वर्कर पॉपुलेशन रेशो। क्या होता है? वर्कर पॉपुलेशन रेशो। तो हम अपने वर्कर को अपनी टोटल पॉपुलेशन से डिवाइड करके मल्टीप्लाई बाय हंड्रेड, यानी कि जितने लोग हमारे देश में एम्प्लॉयड है ना, डिवाइडेड बाय पॉपुलेशन इनटू हंड्रेड, तो हमारा वर्कर पॉपुलेशन रेशो निकलता है, यानी कि कितने लोगों को रोजगार मिल रखा है टोटल पॉपुलेशन में से, उसकी परसेंटेज निकालने को वर्कर पॉपुलेशन रेशो कहते हैं। सो गाइज ये एक कुछ टर्म्स थी, आई होप आप लोगों को समझ आई होंगी, और अगर कोई भी डाउट हो तो आप मेरे से पूछ सकते हो इंस्टाग्राम पर। और बस नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं, बाय, टाटा, थैंक यू।